नमस्कार स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चनल प्रभुधर्शन करे में तो चलिए दोस्तों आई आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास और हम किस वीडियो के बारे में बात कर रहे हैं जियां दोस्तों मेरे चनल को सिस्क्राइब जरूर करें और जादा से जादा शेयर करें आज हम आपको नवरात्री के प्रथम दिन माता की पूजा स्थापना वेखट स्थापना विधी बताएंगे वीडियो को अंतक देखें नवरात्री का पावन पर्व शुरू हो चुका है ये दिन में माता की पूजा होती है नवरात्री की पूजा नौ दिनों तक चलती है नौ दिनों में मा दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है नवरात्री के आरंभ में पति पता तिति को कलश या घट की स्थाप किया जाता है हिंदु पंचान के अनुसार अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतेपदा से नवरात्री का शुभाराम होता है जो नौ मी तक चलता है यह नौ दिनों ने माता के नौ रूपों की पूजा होती है नवरात्री में नौ दिनों में हर तरह के शुभ कारे कर सकते नवरात्री के नौ दिनों में हमें मुहरत देखने की आवशक्ता नहीं होती हैं। वेखास दिनों में लोग रह प्रवेश, बच्चों का मुंडन, नई गाड़ी खरीदना आदी करते हैं। इन नौ दिनों में किये गई पूजा, माता, प्रसन होती हैं और व्यक्ति के हर मनो कामना को पून करती हैं। अगर आप कलश स्थापना विधी पूर्वक करते हैं तो मातारानी आपकी हर इच्छा को पूरी करती हैं। तो आईए, अब हम आगे बढ़ते हैं कलश स्थापना की संपून विधी बताते हैं। नवरात्री में कलश्वे घट स्थापना करते समय आप शुब मुहरत का ध्यार नखें। और स्टील के कलश का प्रियोग घट स्तापना में ना करें जो बोने के लिए एक मिट्टी का पात्र शोद साफ की हुए मिट्टी जिसमें कि जो को बोया जा सके कलश में भणने के लिए शुद जल अत्वा गंगा जल मिल जाए तो अति उत्तम होगा कलश में ढखने के लिए पानी वाला नारियल लेले, नारियल को लपेटने के लिए लाल गपड़ा या मौली सूत्र इत्र साबुत सुपारी दुर्वा कलश में रखने के लिए सिक्के, पंच रतन अशोक या आम के पत्ते धकन में रखने के लिए बिना कुटे हुए चावल फूल माला आदी, धर्म शास्त्रों के नुसार कलश को सुक सिम्रिद्धी का प्रतीक माना गया है, हिंदु धर्म में ऐसी धारना है कि कलश के मुक में विश्नुजी का निवास, कंट में रूद्र तथा मूल में ब्रह्माज स्तित होते हैं, और कलश के मद्दे में देव्य शक्ति निवास करती है, कलश की स्तापना से पहले, पूजा स्तल को शुद करें, और एक लकडी का पट्टा ले, उसे गंगा जल डाल कर पूँच ले, उसके उपर लाल कपड़ा विछा दे, इस कपड़े पर थोड़ा चावल यानि की अक्षट डाले, अक्षट रखते समय भगवान गनेश का ध्य करें, इसके बाद मिट्टी के पात्र में जो बॉएं, मिट्टी का पात्र जिसमें जो को बॉएं हैं, उसे रखें, पट्टी के उपर जल से भरा हुआ उस पात्र को रख दें, कलश के मुख पर रक्षा सुत्र बांध लें, और कलश के चारो तरफ रोली से स्वास्तिक या नारियल को लाल कपड़े में लपेट कर मौली से बांदे अब नारियल हमें कलश पर रख दिया है ध्यान रहे कि नारियल का मुख सादक की और हो शास्त्रों में उलेक है कि नारियल का मुख नीचे की तरफ रखने से शत्रों में वृद्धी होती है नारियल का मुख उपर की रहे तो रोग बढ़ते हैं जबकि पूरफ की तरफ मुख होने से धन का विनाश होता है इसलिए आप इस बात का ध्यार नखे कि नारिल का मुख सादक की तरफ रहे अब कलश में सभी देवी देवताओं का आवहान करें कि वह नौ दिनों के लिए उसमें विराजमान हूं कलश या घटकी स्तापना करने के बाद माता की चौकी की स्तापना की जाती है तथा नौ दिनों तक इनका पूजन किया जाता है आईए अब हम आपको माता की चौकी स्तापना विदी के बारे में बताते हैं माता की फोटो की दाई और आप कलश की स्तापना करें, लकडी की एक चौकी को गंगा जल से धोकर वे, शुद कपड़े से पॉंच का शुद करें, साफ कपड़े से पॉंच ले, उस पर लाल कपड़ा बिछा दें, इस बात का ध्यान रहे कि माता की फोटो की दाई तरफ ही कल अशूर माता की फोटो फ्रेम मूर्ती जो भी आपके घर पर हो उसे चौकी पर रख दे माता को चुनरी उड़ाए धूब धीप जला कर माता की पूजा करे मातारानी को तिलग करें नौ दिनों तक जलने वाली अखंड जोती माता के सामने जलाए अखंड जोती जलाने के संपून विधी हमारे दूसरी वीडियो में है आप प्लेलिस में जाकर वीडियो देख सकते हैं माता को वस्र चंदन सुहाक का समान यानिकी हल्दी कुमकुम सिंधूर अस्ट घंदा आधी अर्पित करें मंगल सुत्र हरी लाल चूडिया फूल माला इत्रफल मिठाई आधी समर्पित करें अपनी शद्धा अनुसार दुर्गा सब्तशती का पाठ करें देवी मा के शुरूत सहित नाम का पाठ कर सकते हैं देवी मा की आर्ती सुभा और शाम को करें पुजा के बाद जो की मिठी में जल का चिड़काव करें पुजा के बाद जो वाले पात्र में जल का हलका हलका छिड़काफ करें जल बहुत अधिक या बहुत कम ना छिड़कें जल इतना हो कि जो अंकुरित हो सके या अंकुरित जो बहुत ही शुब माने जाते हैं यदि इन में से किसी अंकुर का रंग सफेध हो तो बहुत ही का अगमन होगा इससे मातरानी का आशिर्वात आपके परिवार पर बना रहेगा जी हाँ दोस्तों मेरे चैनल को जादा से जादा सस्क्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर एक वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके